आनन टिटोरियल में आप सभी लोगों का हारदिक स्वागत है आज हम पक्षा दसवी विशे हिंदी हिंदी विशे में आज हमारा पाठ आठ प्रण इसके लेखक है मोहन राकेश जी तो बच्चों आज हम इस पाठ का स्वाध्धाय करेंगे ठेक है तो चलिए हम स्वाध्धा सुरू करते हैं सब्द संसार विलीन लुप्त हुआ अद्रिश ओजल प्रकोस्ट बड़ा कमरा आक्रोस क्रोध रोश धुआरे धुवे जैसे तल्प विच्छावना अटारी छाज सूप अनाज फटकने का साधन अनशवर जो नश्ट होने वाला ना हो वित्रिशना अरूची घ्रना सूचना की अनुसार कृतियां की जिये जैसी सूचना है वैसा हम कृति करेंगे अंबिका के घर का वर्णन तो चलो इसका उत्तर देखते हैं हम पहला साधारन प्रकोष्ट दिवारे लकडी की दूसरा प्रकोष्ट में एक और चूला तथा कासे के बरतन तीसरा तीन चार बड़े कुम्भ चौथा चूले के निकट दो चौखिया ठीक है अब हम अगला देखते हैं कृते कीजिए मलिका ने बारिस में किये अन्भव मलिका ने बारिस में कौन से अन्भव किये थे वो चार अन्भव हमें आपे लिखना है तो पहला देखिए मलिका का वर्षा का अन्भव अध्भुत था दूसरा उस च्छन के अन्भव को वह कभी नहीं बूल सकती तीसरा सौ सकती थी पी सकती थी अब आगे देखते हैं तीसरा पाठ में प्रयुक्त इस अर्थ में आये शब्द लिखिए सया तल्प घायल घायल के लिए इस पाठ में कोई अर्थ नहीं है इसे हम नहीं लिखेंगे अनाच धान फटकार डाट चोथा लिखिए परयायवाची शब्द परयायवाची को हम समान अर्थी शब्द भी कहते हैं जिसका अर्थ समान हो एक जैसा हो ठीक है अतरिक्त अतरिक्त काएगा सिवाए अलावा ज्यादा तीनों अर्थे उसके अनभव जानकारी ज्यान उपलब्धी मृत्यू मरण निधन आवसान सेस बाकी इश्वर आउसिष्ट ठीक है अब आगे देखो अभी वेक्ती बारिस में भीगने के अपने अनभव पर पांचे पंक्तियां लिखिये तो बच्चों ये अनभव तो बहुत अच्छा है हम लोग हर साल ही अनभव करते हैं फिर भी मैं इसका उत्तर आपको जरूर बताओंगी चलो मैं इसका उत्तर बताती हूँ एक बार वर्शा रितू में मैं विद्याले जा रहा था आसमान साप था इसलिए बारिस की कोई अशंका नहीं थी मैं बिना रेनकोट लिए बस्ता लेकर विद्याले के लिए निकल पड़ा घर से कुछ दूर ही गया होंगा कि आसमान में काले काले इबादर चागे बिजली चमकने लगी तेज हवा के साथ पानी भी बरसने लगा मैं खुले मैदान में था आस्रे मिलने की कोई गुंजाइस नहीं थी मैं भीगते हुए वापस घर की और लोड़ पड़ा मेरी किताबे कापिया सभी वर्शा में भीग गई थी घर पहुचने पर माने गरम गरम चाय पिलाया मुझे थोड़ी सर्दी लग गई थी इसलिए उस दिन में विद्याले नहीं गया ठीक है बच्चों यह उसका उत्तर है और आप अपना अन्भाव दोनों मिला कर अच्छे से उत्तर लिखिए शब्दों के आधार पर कहानी लिखिए यहाँ पे कुछ शब्द दिये गए हैं इसके आधार पर हमें कहानी लिखना है कौन कौन से शब्द है थैली जल तस्वीर अंगूठी हमें इतने शब्द दिये गए हैं और कहा गया है इन शब्दों का उप्योग करके कहानी लिखो तो ठीक है, चलो मैं आपको कहाने बताती हूँ उत्तर नरेश एक बार अपने गाउं से एक रिष्टेदार के यहां जा रहा था उसके रास्ते में एक नाला पड़ता था नाला पार करने के लिए नरेश ने अपना पैंट उचा उठाया और नाला पार करने लगा, नाले में घुटने तक पानी था जह वह नाला पार कर रहा था, तभी उसके पैर में कुछ अटका उसने जुक कर उसे उठाया, वह एक थैली थी उसने नाला पार किया, थैली भीगी हुई थी थैली खोलकर नरेश ने देखा उसमें एक व्यक्ति की तस्वीर थी तस्वीर के पिछले भाग में उस व्यक्ति का नाम और पता भी लिखा हुआ था थैली में एक अंगूठी भी थी वह पहले अपने रिस्तेदार के यहां गया वहां खाना पीना खा करके जवव शाम को घर लोटा तो उसने सोचा कि यह समान इसके मालिक के पास पहुचाना चाहिए दूसरे दिन तस्वीर में लिखे पते पर नरेश गया दर्वाजा खट खटाने पर उस आदमी ने दर्वाजा खोला जिसकी तस्वीर जोले में थी नरेश ने उस वेक्ति को थेली तस्वीर तथा अंगुठी दे दी जिस वेक्ति की चीजे खो गई थी उन्हें पाकर वहां बहुत खुश हुआ तथा नरेश उस समान को उसके मालिक को देखकर भी उतना ही खुश हुआ बच्चो यहां पर मालिक के बाद की लिखा है की नहीं आएगा मालिक को ठीक है इसको आप थोड़ा ठीक कर लिजे सीख खोया समान मिल जाने पर पाने वाला और देने वाला दोनों की खुशी होती है तो अब यह हमारी कहानी हो गई है तो बच्चो यहां पर हमारा यह अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चाइनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करिए और अपने दोस्तों में भी शेयर करिए ताकि मेरी पारसला कालाब सभी बच्चे ले सके ठीक है यहां तक पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक यू फॉर वाचिंग जे हील, जे भारत